Hello everyone, welcome to Kapisthal academy. इस वीडियो में हम AFCAT, AFCAT सेकंड 2011 में जो पेपर हुआ था उसके मैथ के क्वेश्चन सारे सॉल्व करेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, which of the following fraction is the smallest. We have four fractions, ठीक है ना। तो इनमें से कौन सा छोटा है वो हमें निकालना है। अब डिनोमिनेटर में देखिए 13, 26 एंड 39 एंड 52 है, ठीक है। Find out the LCM of four these four numbers, ठीक है। तो एलसीएम विल बी 156, ठीक है। 13, 26, 39 और 52 का एलसीएम वन, 156 आ गया, ठीक है। तो <clears throat> अब देखिए 156 को डिवाइड करिए 13 से, ठीक है, और फिर जो न, जो नंबर आएगा वो क्या रहेगा, 12। 12 को 9 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 108, ठीक है। फिर अगर इस नंबर की बात करूँ तो 156 को डिवाइड करिए 26 से, ठीक है, तो क्या नंबर आएगा, 6। 6 को 17 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 102, ठीक है। 156 को 39 से डिवाइड कीजिए तो हमारे पास आएगा 4। 28 को 4 से मल्टीप्लाई करो तो 112। फिर 156 को 52 से डिवाइड करिए तो आपके पास आएगा 3। 3 को 33 से मल्टीप्लाई कीजिए 99, ठीक है। अब हमें पूछा गया है कौन सा सबसे छोटा है। अब ये जो चार फ्रैक्शन बने हैं, अगर मैं इनको अलग-अलग लिखूं तो वो अलग-अलग भी लिखा जा सकता है, बट जो डिनोमिनेटर है वो सबका सेम है। न्यूमिनेटर में देखिए कौन सी वैल्यू छोटी है, तो सबसे छोटी वैल्यू ये है। तो ये वैल्यू किसकी वजह से आई है, फोर्थ यानी डी ऑप्शन की वजह से। तो जो स्मॉलेस्ट नंबर है वो कितना है, 33/52। Option D is the right answer. अगर लॉन्गेस्ट सॉरी लार्जेस्ट नंबर पूछे तो वो कितना रहेगा, 112, ठीक है ना। चारों में से यही है ना, लार्जेस्ट और स्मॉलेस्ट दोनों ही हम कैलकुलेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a student was asked to divide a number by 3, but instead of dividing if he multiplied it by 3 and got 29.7 as the answer. What was the correct answer had he not made the mistake? देखिए जो नंबर है मान लीजिए वो x था, तो स्टूडेंट को बोला था कि एक नंबर को 3 से डिवाइड करिए और यहाँ पे जो आंसर आएगा वो हमारा क्या है, करेक्ट आंसर है, करेक्ट आंसर है, ठीक है ना। बट उसने क्या किया, डिवाइड करने की बजाय मल्टीप्लाई कर दिया। नंबर हमने x माना हुआ है, 3 से मल्टीप्लाई कर दिया और मल्टीप्लाई करने के बाद उसे मिला 29.7। तो यहाँ से हम x की वैल्यू कैलकुलेट कर लेते हैं। x की वैल्यू आएगी 29.7 डिवाइड में 3, 9 पे फिर 9 पे, तो 9.9 क्या आ गया x। तो हम जो नंबर था ना वो उसकी वैल्यू आ गई 9.9, ठीक है। अब करेक्ट आंसर कैसे आएगा, x की वैल्यू रख दीजिए और डिवाइड में 3, तो करेक्ट आंसर कितना आएगा? 3.3। तो 3.3 is the right answer, option A सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Reena took a loan of 1200 rupees with simple interest for a certain number of year. तो रीना ने लोन लिया बारह सौ रुपये का। The number, the number years are same as the interest rate. तो जो टाइम है वो किसके इक्वल है? रेट के, ठीक है। जो अमाउंट है वो कितनी है, यानी मूलधन वो कितना है? ट्वेल्व हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। If she has paid four three two यानी four hundred thirty two rupees as interest at the end of loan period, what was the rate of interest. तो सिंपल इंटरेस्ट उसने कितना पेड किया? फोर थर्टी टू रुपीज़, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट का वैसे फॉर्मूला क्या होता है? अमाउंट यानी बारह सौ एंड रेट, रेट मैंने एक्स मान लिया, ठीक है ना। अगर रेट की बात करें तो एक्स परसेंट, टाइम की बात करें तो एक्स ईयर, ठीक है ना। तो एक्स परसेंट मान लिया इंटू दोनों इक्वल है तो एक्स ईयर आएगा टाइम की जगह और डिवाइड में हंड्रेड। ये फॉर्मूला होता है मूलधन गुना दर गुना समय बटे सौ। <clears throat> अब देखिए टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, ट्वेल्व डिवाइड में आएगा four thirty two and twelve, right hand side में एक्स स्क्वेयर कैंसिल कीजिए, बारह तीन छत्तीस, बारह छिक बहत्तर, थर्टी सिक्स आ गया। तो यहाँ से जो एक्स की वैल्यू आई है वो कितनी आई है? सिक्स। तो अगर मैं रेट की बात करूँ तो रेट क्या था? एक्स यानी सिक्स परसेंट, और अगर मैं टाइम की बात करूँ तो टाइम कितना है? सिक्स ईयर। पूछा क्या है? पूछा गया है रेट ऑफ इंटरेस्ट निकालिए, तो रेट ऑफ इंटरेस्ट सिक्स परसेंट, तो option B is the right answer. Next question है, Ram borrows eight thousand rupees and twelve percent per annual simple interest and Mohan borrows ninety one hundred at ten percent per annual simple interest. In how many years will their borrowed amount be equal. देखिए मूलधन दिया गया है अमाउंट एट थाउजेंड, ठीक है, और अगर मैं राम के सिंपल इंटरेस्ट की बात करूं तो वो कितना रहेगा? <clears throat> मूलधन गुणा दर गुणा समय, समय एक्स ईयर मान लेता हूं, डिवाइड में सौ, ठीक है, ये आ गया सिंपल इंटरेस्ट। टाइम नहीं दिया हुआ है, टाइम ही निकालना है। उन्होंने पूछा इन हाउ मेनी ईयर्स। मोहन की बात करूं तो उसने कितने रुपए लिए हैं? इक्यानवे सौ रुपीज़, ठीक है। सिंपल इंटरेस्ट इस रेट से है तो कितना होगा? Ninety one hundred into ten percent into X by टेन, ठीक है। उसने कहा है कि कितने साल में टोटल अमाउंट दोनों की इक्वल हो जाएगी, मतलब ये टोटल अमाउंट और ये टोटल अमाउंट दोनों में इक्वल रख सकता हूँ। एट थाउजेंड प्लस ये कैंसिल कीजिए, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, बारह अठे छियानवे, नाइन्टी सिक्स एंड जीरो भी आएगी, ठीक है ना। एक्स सिंपल इंटरेस्ट इक्वल है नाइन्टी वन हंड्रेड इंटू एक जीरो से एक जीरो, एक जीरो से एक, नाइन एंड टेन, ठीक है ना, एक्स। अब क्या करिए, ये जो एट थाउजेंड है इसको राइट हैंड साइड में लेके जाइए और नाइन टेन एक्स है उसको लेफ्ट हैंड साइड में, ठीक है ना। तो nine sixty minus nine hundred and ten x is equal to ninety one hundred minus eight thousand, ठीक है। तो यहाँ पे फिफ्टी एक्स आ गया और यहाँ पे इलेवन हंड्रेड, तो एक्स की वैल्यू क्या आई है, एक्स की वैल्यू आई है ट्वेंटी टू। तो कितने साल पूछे थे, तो option C is the right answer, twenty two. Next question है, a certain sum of money becomes three times of itself in 20 years at simple interest. In how many years will the initial sum becomes double at the same rate of simple interest? देखिए, मान लीजिए अमाउंट x है, ठीक है, तो 20 ईयर में वो कितनी हो जाएगी, थ्री एक्स, ठीक है। कितने साल लगे इसको, बीस साल, ठीक है ना। बीस साल में वो तीन गुना ज़्यादा हो गई। हमसे पूछा है कि x जो हमने मानी है वो टू एक्स यानी डबल कितने साल में होगी, ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक है। तीन गुना तो बीस साल में हो रही है और इंटरेस्ट सिंपल इंटरेस्ट है, तो दो गुना कब कितनी होगी। देखिए x से थ्री एक्स पहुंचने में कितना ब्याज लगा, टू एक्स। एक्स तो पहले ही था, interest simple interest two x लगा। सिंपल इंटरेस्ट क्या होता है, हर एक साल पे इक्वल लगता है, ठीक है ना। तो अब बताइए बीस साल में इंटरेस्ट कितना लगा, टू एक्स, तो दस साल में कितना लगेगा, टू से दोनों तरफ डिवाइड करेंगे तो एक्स आ जाएगा। तो अगर यहाँ से यहाँ तक बीस साल है और टू एक्स ब्याज लग रहा है, तो ये जो दस साल है इसमें ब्याज कितना लगेगा, एक्स, ठीक है। शुरू में अमाउंट एक्स थी, एक्स उस पर ब्याज लग गया, ठीक है, दस साल में, तो अमाउंट कितनी हुई, टू एक्स। हमसे यही पूछा था कि अमाउंट तीन गुना तो बीस साल में होती है, दो गुना होने में कितने साल लगेंगे, तो दस साल लगेंगे। तो option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, the average age of three boys is twenty five year. मैंने थ्री बॉयज़ मान लिए ए बी और सी, तो तीनों का जो एवरेज है, ठीक है, वो कितना रहेगा, तीनों की एज को ऐड करो और कितने बॉयज़ हैं थ्री, तो एवरेज आएगा वो कितना है ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो ये क्या है, A plus B plus C, sum of age, sum of ages, ठीक है, that is equal to three right hand side में जाएगा, मल्टीप्लाई होगा ट्वेंटी फाइव से, तो three into twenty five seventy five आ गया, पचहत्तर, ठीक है ना, sum of age is seventy five, ठीक है। अब एज एक्चुअल में किस किस में दी हुई है, रेशियो की बात करूँ मैं तो थ्री, फाइव और सेवन, ये रेशियो है। मैंने क्या किया, एज को कंसीडर किया, ए की है थ्री एक्स, वाई, बी की है फाइव एक्स और सी की है सेवन एक्स, ठीक है। ये अलग-अलग एज है, अगर अलग-अलग एज हैं तो इनका जो सम रहेगा वो सेवेंटी फाइव के इक्वल रहेगा, ठीक है। तो यहाँ से आप देखिए थ्री और फाइव एट और seven fifteen x is equal to seventy five, और यहाँ से एक्स की जो वैल्यू आई है वो है फाइव, ठीक है। अब एक्स की वैल्यू फाइव यहाँ पे पुट करो, three into five fifteen, five into five twenty five and seven into five thirty five. We have to calculate what is the age of youngest boy. Youngest boy तो फिर ये, ये ए रहा, तो ए जो स्टूडेंट है या बॉय है उसकी उम्र पंद्रह साल है, तो option A is the right answer. Next question है, the ratio of three numbers is three four five and the sum of their square is twelve hundred and fifty, the sum of the three number is. देखिए <clears throat> रेशियो कितना दिया हुआ है, थ्री फोर एंड फाइव। मैंने नंबर कंसीडर किए थ्री एक्स, फोर एक्स और फाइव एक्स। तो बोला क्या है, स्क्वायर करके सम कीजिए तो बारह सौ पचास आता है, यानी three x square plus four x square plus five x square that is equal to twelve fifty, right. Now solve कीजिए इसको, nine x square, sixteen x square, twenty five x square और ऐड करेंगे तो क्या आएगा, fifty x square that is equal to twelve fifty, ठीक है। जीरो से जीरो कैंसिल, फाइव से ट्वेंटी फाइव, तो एक्स की वैल्यू क्या आई, फाइव, ठीक है। हमसे पूछा गया, गया है the sum of the three number, तीन नंबर ये थे, इनका सम निकालिए, सात और पाँच बारह एक्स, ठीक है। बट एक्स की वैल्यू हमने कैलकुलेट कर ली पाँच, तो टोटल आ गया सिक्सटी, तो option C is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a mixture of 40 litre of milk and water contain 10% water. ठीक है, 40 लीटर जो है मिक्सचर है और उसमें क्या है, मिल्क और जो वाटर हैं वो कितने हैं, वाटर तो है 10% और मिल्क मतलब 90% हो गया। तो इनका अगर मैं रेशियो निकालूं तो कितना रहेगा, ठीक है, नाइन रेशियो वन रहेगा। ठीक है, एक रेशियो ये आ गया। अब क्या बोला गया है, how much water should be added to this mixture. यहाँ पे जो वाटर है यहाँ पे कितना वाटर ऐड करें so that the next new mixture contain 20% water. तो नया जो मिक्सचर आएगा उसमें क्या है, 20% वाटर है, तो मिल्क कितना होगा, 80%। यहाँ पे रेशियो निकालिए, कैंसिल हो जाएगा, 1 और ये 4, तो यानी जो नेक्स्ट रेशियो है वो कितना है, 4 1 है। अब पूरी स्टेट में एक चीज़ कॉमन है, जो मिल्क पहले जितना था अब भी उतना ही है, बट आप देखिए इन दो रेशियो में ये 9 है तो ये 4 है, दोनों के इक्वल कैसे करोगे, फर्स्ट इक्वेशन को 4 से मल्टीप्लाई, यानी फर्स्ट रेशियो को 4 से मल्टीप्लाई करो और सेकंड को 9 से, तो दोनों के रिजल्टेंट क्या रहेंगे, ये मिल्क ये वाटर, तो 4 से मल्टीप्लाई 36 रेशियो 4 और यहाँ पे 9 से करेंगे 36 रेशियो 9। अब देखिए मिल्क फर्स्ट और सेकंड कंडीशन में सेम है, वाटर में चेंजेस आया, वेट वाटर जो है 4 लीटर था अब 9 लीटर हो गया, तो मतलब ऐड कितना किया है, 5 लीटर। तो मतलब ये रेशियो पाने के लिए हमें मिक्सचर में 5 लीटर वाटर ऐड करना पड़ेगा। तो option B is the right answer. Next question है, when the price of a product was increase by 15% the number of items sold was decrease by 20%, what was the net effect. देखिए वी हैव 2 परसेंटेज, ठीक है ना, इंक्रीज का मतलब पॉजिटिव, यानी जो इंक्रीज हुआ है वो क्या है, 15%, और जो डिक्रीज है मतलब नेगेटिव वो कितना है, 20%। ठीक है, व्हेन वी हैव 2 परसेंटेज और हमें नेट इफेक्ट निकालना हो तो उसके लिए फॉर्मूला क्या है, X plus Y plus X Y divide में 100। ठीक है, पॉजिटिव निशान इंक्रीज के लिए, नेगेटिव निशान जो है सिंबल, नेगेटिव जो साइन है वो डिक्रीज के लिए। तो मैं इसको x मान लेता हूँ, इसको y, ठीक है ना। तो x क्या है 15 पॉजिटिव और y क्या है नेगेटिव, यानी माइनस ट्वेंटी प्लस x 15 और y क्या है नेगेटिव डिवाइड में 100। ठीक है, सोल्व कीजिए, ये कितना आएगा माइनस का 5 और यहाँ से 5 3 माइनस का 3, ओवरऑल कितना आ गया माइनस का 8। ठीक है, तो माइनस साइन क्या इंडिकेट करता है लॉस को, ठीक है, और 8 क्या है 8%, ठीक है ना, तो 8% लॉस होगा। What was the net effect पूछा है, तो 8% loss, option C is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in an examination 75% of total student passed in English and 65% passed in mathematics. देखिए यहाँ पे मैं एक सेट बनाता हूँ, ये एक सेट है, ठीक है ना, इसमें क्या टोटल स्टूडेंट 100 है, ठीक है। इन 100 में से इंग्लिश में पास होते हैं सिक्सटी फाइव, सॉरी, 75% जो है इंग्लिश में पास होते हैं, यानी 100 में से 75। तो इंग्लिश में पास कितने हुए? 75। और मैथमेटिक्स में M stand for mathematics 65 हुए हैं, तो कुछ बच्चे कॉमन भी हैं। बाहर का जो एरिया है वो वो स्टूडेंट है जो किसी भी पेपर में पास नहीं हुए, ठीक है ना। तो वो कितने हैं? If, uh, while 15% failed in English as well as mathematics, तो यहाँ पे जो बच्चे बचे हुए हैं वो कितने हैं? 15%, यानी 15, ठीक है। टोटल 100 है तो 15 पास नहीं हुए, तो बचे हुए क्या हैं? देखिए ये जो एरिया है ये है, ये जो मैंने थोड़ा डार्क किया, ये क्या है? टोटल 85 स्टूडेंट है यहाँ पे, क्योंकि टोटल 100 थे, 15 फेल हैं, तो ये जो एरिया है पास वाला वो फि-, अ, 85 है, ठीक है। <clears throat> अगर मैं इस कॉमन को निकालूं, कॉमन की वैल्यू क्या है, कॉमन को कैसे लिखते हैं? ई इंटरसेक्शन एम, ये मैथमेटिक्स की टर्म है, इंटरसेक्शन मतलब ई और एम में क्या कॉमन है। तो इसके लिए फॉर्मूला होता है मैथमेटिक्स में E union mathematics is equal to E plus M minus A intersection M. देखिए <clears throat> ये ए नहीं ये ई है, तो ये जो दो नंबर हैं यहाँ पे उनका यूनियन मतलब टोटल, टोटल कितना है 85 इज इक्वल टू अकेला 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 क्या वैल्यू दी हुई है 75 और 65 माइनस का इन दोनों में कौन सा कॉमन है, मतलब ये बीच वाला हिस्सा, ये कॉमन पार्ट ही हमें निकालना है। इसको लेफ्ट हैंड साइड में लेके जाइए, 85 को इधर सब्ट्रैक्ट कीजिए, 75 प्लस 65 माइनस 85, तो हमारे पास आ गया 55। तो कॉमन कितना है 55, ठीक है। हमसे पूछा क्या गया है, if a total of 495 candidate who pass in both exam, ये जो बोथ एग्जाम है टोटल कितने दिए हुए हैं 495, हमने कितना निकाला है 55 दिए हुए हैं 495, तो कैंसिल कीजिए, 9 पे कैंसिल हो जाएगा, तो एक यूनिट 9 के इक्वल आ गई, तो एक unit that is equal to 9, हमने तो 100 यूनिट माना हुआ है, तो 100 यूनिट को 9 से मल्टीप्लाई करो तो टोटल स्टूडेंट कितने आ जाएंगे 900। तो पूछा क्या था, find the total number of student who appear in the exam, तो 900 option B is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, a loss of 19% on a shirt gets converted into a profit of 17% when the selling price increase by 162. What is the cost price of the shirt? मैंने कितने रुपए इंक्रीज किए? 162, यानी जो कीमत थी बेचने की सेलिंग प्राइस वो एक सौ बासठ रुपये मैंने बढ़ा दी। इससे क्या हुआ, जो 90% लॉस था अब उस पर 17% प्रॉफिट में कन्वर्ट हो गया। मतलब लॉस के 19% तो कवर किए ही, 17% और इंक्रीज हुआ, तो टोटल ऐड होंगे ये 36% होगा, ठीक है ना। तो 36% एक्चुअल में कवर हुए हैं 162 में, 162 रुपीज़ में, ठीक है ना। तो 1% कितने में कवर होंगे, 162 डिवाइड में 36, ठीक है, तो कितना वैल्यू आएगा, 4.5 रुपीज़। एक परसेंट फोर पॉइंट फाइव है तो 100% का मतलब क्या है, 100% का मतलब है उस शर्ट का परचेजिंग कॉस्ट, ठीक है ना। ये तो सेलिंग कॉस्ट था जो हमने बात की है, ठीक है ना। तो शुरू में वो शर्ट खरीद भी खरीद भी तो होगी ना उस शर्ट की कॉस्ट प्राइस, ठीक है ना, you can say that cost price, तो वो 100% रहेगी। तो 1% की वैल्यू है 4.5, तो 100% की 450 रुपये, ठीक है ना। तो option B is the right answer. Next question है, if the manufacturer gain 10%, the wholesale dealer gain 15% and the retailer gain 25%, find the cost of production of a table. The retailer price of table, retail price of a table is 1265। अब मान लीजिए शुरू में वो एक्स रुपये थी टेबल की कीमत, तो 10% गेन किया मैन्युफैक्चरर ने, ठीक है। गेन करने के बाद फाइनल वैल्यू क्या रहेगी, 110 से मल्टीप्लाई 100 से डिवाइड, ठीक है। अब ये जो न्यू वैल्यू आई है इसके ऊपर टेन, फिफ्टीन परसेंट गेन किया होलसेल वाले ने, ठीक है। तो इसके ऊपर 15% प्रॉफिट लेने के बाद फाइनल वैल्यू क्या आएगी, 115 गुना कीजिए और डिवाइड में 100, ठीक है। अब ये एक वैल्यू है, इसके ऊपर रिटेलर ने 25% प्रॉफिट लिया, ठीक है। तो ये जो वैल्यू है उसके ऊपर 25% प्रॉफिट लेने के बाद फाइनल वैल्यू क्या आएगी, 125, 100 में जोड़ देना है। देखिए 10% तक मैंने 100 में जोड़ के 110 से गुना किया, 100 से डिवाइड। 15% है तो 115 से, जो एक सौ, मतलब 115 से गुना किया, 100 से डिवाइड। अब 25% प्रॉफिट है तो 125 और डिवाइड में 100, फाइनल वैल्यू कितनी आई है, 1265। सिंपल है, एक्स की वैल्यू निकालनी है, काट पीट के आप निकालिए तो आंसर आएगा 800 रुपीज़, ठीक है। तो option A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन है, what percentage of profit should be added in the cost price of an item so as to gain a profit of 33% after allowing 5% discount to the customer. देखिए मान लीजिए जो कॉस्ट प्राइस था वो हंड्रेड रुपीज़ है कॉस्ट प्राइस, ठीक है, तो इसके ऊपर हमें कितना प्रॉफिट गेन हुआ, 33%, तो सेलिंग प्राइस 133 रुपीज़ आ गया, ठीक है। लेकिन ये जो 133 रुपीज़ जो सेलिंग प्राइस आया है वो कब आया, जब मैंने कस्टमर को 5% डिस्काउंट दिया, ठीक है। तो इसका मतलब अगर मैं एक नंबर यहाँ पे x मानूं तो x का 5% डिस्काउंट दे दिया तो x का 95% रह गया। देखिए कोई भी नंबर अपने आप में 100% होता है, 5% डिस्काउंट दिया तो नंबर बचा कितना, x का 95%, तो यानी x का 95% कितना आया, 133। तो x into ninety five percent divide में 100 रहेगा 133, ठीक है। तो x की वैल्यू क्या आएगी, x की वैल्यू आएगी 140, ठीक है ना। तो ये जो नंबर था x, x की वैल्यू क्या आ जाएगी 140, ठीक है। तो हमसे पूछा गया है कितना प्रॉफिट ऐड करें, चालीस रुपये की जो, अ, कॉस्ट प्राइस था एक सौ चालीस रुपये उस पर मार्क प्राइस होना चाहिए, तो दोनों का डिफरेंस कितना है 40, ठीक है, 100 के ऊपर, तो इतना प्रॉफिट होना चाहिए, ठीक है ना। तो हमारा जो 40% है वो सही आंसर है, option B is the right answer. Next question है, a cricketer has an average of 30 runs in 14 inning. Average का मतलब अगर मैं बात इनिंग की करूं, 14 इनिंग्स में एवरेज 30 रन है, मतलब हर एक इनिंग में वो 30 रन मार रहा है, ठीक है ना, स्कोर कर रहा है। तो एवरेज कितना है, एवरेज 30 रन है, ठीक है, और इनिंग कितनी है, 14 है, ठीक है। तो हर एक इनिंग में उसने कितने रन स्कोर किए, एवरेज के अकॉर्डिंग 30 रन। अब नेक्स्ट इनिंग है यानी 15वीं इनिंग है, उसमें पूछा गया है वो कितने रन मारे, how many run should he score in the next inning, यानी 15वीं इनिंग में, to achieve an average of 32 run. अब एवरेज कितनी अचीव करनी है, 32। 32 एवरेज का मतलब है 15 के 15 मैचों में हर एक मैच में उसने 32 रन मारे, ठीक है ना। तो एक मैच में कितना इंक्रीज हुआ, पहले तो 14 मैच थे, 14 इनिंग खेली उसने और 30 रन पर इनिंग उसने स्कोर किया। अब 15 इनिंग है और 32 रन स्कोर किया, तो हर इनिंग में कितना इंक्रीज हुआ, 2 का, और इनिंग कितनी है 15, तो 30 रन तो आ गए एवरेज को इंक्रीज करने में, 30 रन तो चाहिए एवरेज को दो, दो नंबर इंक्रीज करने में। लेकिन मान लीजिए ये कुछ पूछा ही ना गया हो, हमसे पूछा गया हो कि नेक्स्ट इनिंग में वो कितने रन मारे कि एवरेज सेम रहे, तो नेक्स्ट इनिंग में भी वो 30 ही रन मारेगा, ठीक है ना। तो 30 एवरेज रखने के लिए तो 30 रन चाहिए, लेकिन 32 करने के लिए एक्स्ट्रा 30 रन और चाहिए। तो 15वीं इनिंग में कितने जरूरत है, 30 एवरेज रखने के लिए 30 रन प्लस 30 से फिर 32 पे जाने के लिए 30 एक्स्ट्रा रन, तो टोटल कितने आ जाएंगे, 60 रन, ठीक है ना, 60 रन्स। तो option B is the right answer. Next question है, Jayesh is twice as old as Vijay and half as old as Suresh. Jayesh है वो 2 गुना है विजय का, ठीक है ना, और हाफ है सुरेश का, ठीक है। तो यहाँ से आप twice of Jayesh is equal to Suresh, Jayesh की वैल्यू यहाँ पर, अ, टू we है तो टू we रख दी मैंने जेएस की जगह, ठीक है ना। तो Suresh four V is equal to Suresh, ठीक है, ये इक्वेशन और ये इक्वेशन पे ध्यान दीजिए। अब नेक्स्ट क्या दिया गया है, if the sum of Vijay और सुरेश एज इज 85 ईयर, विजय और सुरेश की जो एज है उसका जोड़ है 85, ठीक है। तो सुरेश की वैल्यू क्या है, 4 विजय के बराबर है, तो 4 विजय रख लूँ 85, तो 4 और एक 5 V that is equal to 85, तो वी की वैल्यू क्या आ जाएगी, 17 ईयर, ठीक है ना। हमसे पूछा क्या है, what is the age of J S, J S की जो है एज बताइए, ठीक है। तो ट्वाइस ऑफ विजय, तो कितनी आ जाएगी, 34 ईयर्स, तो option A is the right answer. Next question है, the average of 5 consecutive odd number is 61, what is the difference between the highest and lowest number. तो 5 कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर हैं, तो लग, कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार। अब मैं पहला नंबर अगर 1 मानूं तो दूसरा कौन सा रहेगा, 3, फिर 5, फिर 7। तो आप देखिए डिफरेंस कितने का आ रहा है, 2 का, 2 का एंड 2 का। ओड की जगह अगर इवन भी हो 2 4 6 8, तब भी डिफरेंस 2 का रहता है, ठीक है। अब 5 कॉन्जिक्यूटिव ऑड नंबर हैं जिसका एवरेज 61 है, तो नंबर मुझे नहीं पता तो मैंने मान लिया फर्स्ट नंबर है ओड एक्स, सेकंड क्या आएगा x plus two, third x plus four, x plus six, x plus eight, ठीक है। वी हैव 5 नंबर, ठीक है। पूछा है what is the difference between highest and lowest. Highest number ये है, लोएस्ट ये है, दोनों का डिफरेंस देखिए आप, एक्स से एक्स कैंसिल, 8 आ गया, तो option C is the right answer. Next question है, Ram went to a shop to buy 50 kg of rice. He bought two varieties of rice which cost him 4.5 rupees per kg and 5 rupees per kg. He spent a total of 240 rupees. What was the, uh, quantity of cheaper rice purchased by him? देखिए मान लीजिए, अ, सॉरी दिया हुआ है टोटल राइस कितने खरीदने हैं, 50 केजी, ठीक है ना। और जो राइस है उनका जो रेट है, अगर मैं कहूँ जो 4.5 राइस है वो एक्स के जी हैं, तो बचे हुए यहाँ पे कितने बचेंगे, 50 माइनस एक्स के जी, ठीक है। इनका रेट क्या है, 5 रुपीज़ पर के जी, यानी 5 रुपीज़ पर के जी। टोटल कॉस्ट, परचेजिंग कॉस्ट कैसे निकालोगे, इसकी इसके साथ गुना करिए 4.5x, इनकी इनके साथ, अ, करिए 50 माइनस एक्स इंटू 5, ठीक है। ये दोनों को जोड़ दीजिए, total purchasing cost that, that is equal to 240 दिया हुआ है, ठीक है। हमसे पूछा क्या गया है, what was the quantity of the cheaper rice. Cheaper rice तो ये है, तो क्वांटिटी पूछिए ये वाली, यानी we have to calculate value of x. इस इक्वेशन से सोल्व हो जाएगा कैसे, 4.5x अंदर मल्टीप्लाई कीजिए 50 इंटू फाइव टू फिफ्टी माइनस का five x that is equal to two forty, ठीक है। 250 को राइट हैंड साइड में लेके जाइए, 4.5x माइनस फाइव एक्स यानी पॉइंट फाइव एक्स माइनस का, और यहाँ पे कितना आएगा 240 माइनस टू फिफ्टी माइनस का 10, माइनस से माइनस कैंसिल, एक्स की वैल्यू टेन बाई पॉइंट फाइव, ठीक है, that is equal to twenty K G, ठीक है। तो option A is the right answer. X कितना है ट्वेंटी के जी और वाई कितना, सॉरी ये जो 5 के हिसाब से लिए है हमने वो कितना आएगा थर्टी के जी, तो option A is the right answer. Next question है, the number of girls in a class is five time, is five time, यहाँ पे इज है, is five times the number of boys. तो गर्ल्स कितनी है, 5 time the number of boys, ठीक है। Which of the following can't be the total number of children in the class. देखिए बॉयज़ का मान लीजिए आप, बॉयज़ कितने हैं, एक्स यूनिट है, तो गर्ल्स कितनी आएगी, फाइव एक्स यूनिट। टोटल कितना आएगा, टोटल कितना आएगा, एक्स और five x, six x unit, ठीक है। तो एक्चुअल में जो भी टोटल होगा वो 6 का मल्टीपल होगा, कुछ ना कुछ होगा। तो 24 क्या 6 का मल्टीपल है, बिल्कुल है। एक्स की वैल्यू आप 4 रखिए तो six into four twenty four, X की वैल्यू आप 5 रखिए तो six into five thirty, X की वैल्यू आप 9 रखिए six into nine fifty nine. But X की वैल्यू कोई भी नेचुरल नंबर रखने पर 35 हमें नहीं मिलेगा, ठीक है ना। तो 35 पॉसिबल नहीं है कि वो क्लास में टोटल चिल्ड्रन के इक्वल हो, ठीक है ना। तो 35 हमारा सही आंसर है, यही पूछा था।